लिखा ही वही है। कुछ इंसान ऐसे होते हैं, उसकी मोटर आप कितना भी अच्छा रिवाइंड कर दो, वो चलती ही नहीं है, वो जल ही जाती है बार बार। नमस्कार दोस्तों दोस्तों मैं हूं अखिल बारस्कर और आप देख रहे हैं Advantage and Technology channel. दोस्तों आज स्पेशली बात करेंगे हम Submersible motor के data के बारे में, क्योंकि देखिए अभी मुझे दिन में बहुत सारे कॉल आते हैं और सभी कॉल जो हैं उसमें से 90 परसेंट कॉल इसीलिए आते हैं कि इस मोटर का हमें डाटा बताइए, और वो ऐसे ऐसी कंपनी बताते हैं जो मैंने कभी भी नहीं सुना है। और कुछ कंपनियां होती हैं जो ब्रांडेड टेक्समो की वगैरह, वो तो ठीक है मेरे को पता है, टेक्समो की, शेयराई की, शक्ति की, लाडा की, ये मोटर तो सभी तरफ चलती हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन बहुत सारे अलग अलग कंपनी जो हमारी तरफ बिल्कुल भी नहीं है। होता क्या है कि सिर्फ अगर ब्रांडेड मोटर को अगर छोड़ेंगे तो बाकी जो सभी अगर आप मोटर लेंगे तो उसके ऊपर एक लेबल दिया होता है, वो लेबल आप कौन से भी कंपनी का चिपका सकते हो। जैसे कि आपको मान लीजिए कोई मोटर है कृष्णा कंपनी की, तो उसी का आपको आपने अगर उसके ऊपर लेबल चिपका दिया लक्ष्मी का, तो लक्ष्मी का हो जाएगा। ये लोकल कंपनी की मोटर होती है। हालांकि अभी हम इसके बारे में बात नहीं कर रहे। अभी जो मेन इंपॉर्टेंट हमारा टॉपिक है कि Submersible motor के अंदर जो डाटा आता है वो कैसे कैसे होता है, और अगर हमारे पास कोई मोटर आ जाती है उसका अगर डाटा हमारे पास नहीं होता है तो हम उसको कैसे रिवाइंड करते हैं, उसी के बारे में आज थोड़ा सा बात करते हैं। आप ज़रूरी है कि आपको मतलब बहुत ज़्यादा नॉलेज इस video से मिलने वाला है, इसलिए video शुरू से लेकर लास्ट तक रख दीजिए, मतलब देख देख लीजिए। इसका जो वैल्यू में थोड़ा सा बढ़ा लीजिए, क्योंकि मेरे पास अभी फ़िलहाल माइक नहीं है, मैं खेत के अंदर बैठा हूँ और video बना रहा हूँ। तो चलिए अभी डाटा के बारे में बात करते हैं। डाटा के बारे में अगर बात करेंगे, हमारे पास जितनी भी लोकल मोटर आती हैं उनका डाटा हमको समझ में आता है, चाहे किसी ने चेंज करी हो चाहे ना करी हो, क्योंकि हमारे हाथ नीचे से जो बहुत सारी जो कंपनियां वो जा चुकी हैं, इसके लिए हमको पता है कि उसके अंदर डाटा कौन सा है। अगर किसी मोटर के साथ अगर डाटा नहीं भी आता है तब भी हमको पता चलता है कि उस मोटर के अंदर क्या डाटा होगा। अभी बात कुछ ऐसी है कि आप डाटा पूछते हो, मोटर का एचपी बता देते हो, मोटर के एचपी के ऊपर सिर्फ डाटा डिपेंड नहीं होता है। मोटर का जो डाटा डिपेंड होता है कि उस मोटर के ऊपर लोड कितना है, यानी कि उस मोटर के ऊपर स्टेज कितने हैं। जबकि हमारे यहाँ पर अगर कोई 10 एचपी का स्टेज का अगर कोई मोटर आता है 10 स्टेज का, तो उसके ऊपर 20 स्टेज का पंप होता है या फिर 10 स्टेज का पंप होता है। लेकिन आज जो मुझे कॉल आया था उनके पास 10 एचपी का कोई और कंपनी का मोटर था, मेरे को याद नहीं, लेकिन उसके ऊपर सिर्फ तीन स्टेज थे। हमारे यहाँ पे तीन स्टेज कहीं पर देखने को नहीं मिलता और वो जो है डाटा पूछ रहे थे। इसीलिए हमने सोचा कि चलिए अभी video बना के सभी लोगों को सचेत करते हैं कि मोटर का जो डाटा है वो कैसे निकालते हैं और कैसे हमको पता चलता है। और एक सभी लोगों से रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ फ़ोन कॉल ना करें, व्हाट्सएप पे मैसेज करें, क्योंकि मेरे पास दिन भर काम होता है, काम छोड़ के हम बातें सिर्फ नहीं कर सकते। अगर एक व्यक्ति का फ़ोन आया तो कम से कम एक घंटा या फिर बीस मिनट बात चलती है, तो काम छोड़ के बात नहीं कर सकते, इस बात को समझ लो, ठीक है। अभी देखिए मोटर का जो है, मैंने आपको कहा कि मोटर के जो मोटर के ऊपर जो लोड है उस हिसाब से मोटर के अंदर डाटा होता है, ठीक है। जैसे कि मान लो पान डुब्बी के बारे में अभी सबसे पहले बात करते हैं। पान डुब्बी के डाटा सभी सभी का ख़त्म करते हैं। देखिए पान डुब्बी मोटर जो होती है थ्री फेस है। आज आज के जो video है, सारा, सारा जो video है हम थ्री फेस के बारे में ही बात करेंगे, single phase के बारे में बात नहीं करेंगे, ठीक है। ये सभी जो डाटा है मैं थ्री फेस के बारे में ही बता रहा हूँ, इसके बाद मुझे डाटा कोई भी नहीं पूछेगा। अगर कोई थ्री फेज Submersible motor है पान डुब्बी वाली, तो उसके अंदर ज़्यादा से ज़्यादा जीरो एट का गेज निकलता है। जीरो एट का गेज बयालीस टर्न, जीरो नाइन का निकलेंगे तो चालीस टर्न, अड़तीस टर्न और वन वन जीरो का भी निकलता है, ठीक है, वन जीरो का निकलता है। ज़्यादा से ज़्यादा तीन एच पी मोटर में तीन गेज निकलते हैं, zero eight, zero nine, one zero. Zero eight की बात करेंगे तो बयालीस टर्न आएंगे, जीरो नाइन की बात करेंगे तो अड़तीस टर्न आएंगे, वन जीरो की बात करेंगे तो चौंतीस टर्न आएंगे। पानडुब्बी मोटर के बारे में इतने जो है ज़्यादा से ज़्यादा गेज आते हैं, ठीक है, ये तो आपने समझ लिया। अभी अगर पानडुब्बी Submersible motor पाँच एच पी की हो तो इसके अंदर कौन कौन सा गेज आता है ज़्यादा से ज़्यादा। और लास्ट में एक फंडामेंटल ट्रिक बताने वाला हूँ जिससे आपको बहुत ज़्यादा कुछ समझ में आएगा, ठीक है। अगर पाँच एच पी की पानडुब्बी Submersible motor हो तो इसके अंदर ज़्यादा से ज़्यादा वन जीरो या फिर वन वन का गेज आता है, वन टू बहुत कम देखने को मिलता है, लेकिन ज़्यादा से ज़्यादा वन जीरो और वन वन की इतनी की रेंज रहती है। और कुछ कुछ पाँच एच पी पानडुब्बी Submersible motor जो कि कम हेड वाली होती है उसके अंदर जीरो नाइन का भी गेज देखने को मिलता है। जीरो नाइन के आएंगे तो वही अड़तीस टर्न आएंगे, अगर वन जीरो का आएंगे तो वही चौंतीस टर्न आएंगे, और वन सॉरी वन वन की बात करेंगे तो बत्तीस टर्न आएंगे, ठीक है, बत्तीस या फिर चौंतीस आएंगे। <coughs> ये तो हो गई पाँच एच पी के बारे में। अब छः एच पी की पानडुब्बी Submersible motor तो आती नहीं, या फिर कुछ लोग जो है लेबल चिपका के देते हैं पाँच एच पी को ही, उसके बारे में बात नहीं करेंगे। साढ़े सात एच पी अगर पानडुब्बी Submersible motor हो तो इसके अंदर ज़्यादा से ज़्यादा वन टू और वन थ्री आता है। अगर डेल्टा कनेक्शन में जाना हो तो वन वन आता है, ठीक है। वन टू की बात करेंगे तो वन टू के छब्बीस टर्न आते हैं, और वन थ्री की बात करेंगे तो वन थ्री के वही चौबीस पच्चीस के आसपास टर्न आते हैं। अगर दस एच पी की पानडुब्बी के बारे में बात करेंगे तो मेरे को ज़्यादा पता ही नहीं, क्योंकि हमारे यहाँ पे दस एच पी की पानडुब्बी Submersible motor ज़्यादा है ही नहीं। लेकिन इतना पता है कि टेक्समैको की मोटर अगर दस एच पी की आती है तो उसके अंदर वन वन का गेज आता है, चौंतीस टर्न आते हैं, डेल्टा कनेक्शन आता है दो वाली केबल के अंदर, ठीक है। ये तो आप समझ गए। अभी जो मैंने आपको शुरू में कहा था कि मोटर के ऊपर कितना लोड है उस हिसाब से मोटर के अंदर गेज आता है। जैसे कि आपकी पाँच एच पी की मोटर है और वो कम हेड वाली है तो जीरो नाइन का गेज आएगा, क्योंकि उसके ऊपर कम लोड होता है। और ज़्यादा हेड की अगर मोटर होंगी तो उसके अंदर वन जीरो और किसी किसी मोटर में वन टू भी आ सकता है, अगर किसी मोटर के अंदर हेवी लोड दिया गया हो तो।
ठीक है, ये समझ में आ गया आपको। अगर Boarwell की मोटर की बात करेंगे तो हमारे यहाँ पे आती है सबसे पहले तीन एचपी की मोटर, ऊपर छः स्टेज आते हैं। इसके अंदर हमें ज़्यादा से ज़्यादा वन जीरो का गेज देखने को मिलता है, वही टर्न सेम जो पांडुबी में आते हैं। ठीक है, आ, वही अगर वन जीरो की बात करेंगे तो वन जीरो के चौंतीस टर्न आएंगे। छः एच पी की मोटर अगर होती है इसके Boarwell के अंदर की, तो उसके अंदर ज़्यादा से ज़्यादा हमको पाँच एच पी की मोटर रहेगी। पाँच एच पी की मोटर के अंदर ज़्यादा से ज़्यादा वन वन आता है या फिर वन टू आता है, टर्न सेम जो पांडुबी में आते हैं वो। और अगर छः एच पी की Submersible motor आती है तो अभी यहाँ पर थोड़ा सा ट्विस्ट है, क्योंकि देखिए फिर छः एच पी की मोटर ऐसी है कि छः एच पी की मोटर के ऊपर दस स्टेज का भी पंप जोड़ते हैं, जैसे कि हम उसको छः दस बोलते हैं। छः एच पी मोटर के ऊपर बारह स्टेज का भी पंप जोड़ते हैं, ठीक है, और छः एच पी की मोटर के ऊपर चौदह स्टेज का भी पंप जोड़ते हैं। तो एक ही एच पी की मोटर, छः एच पी की मोटर, लेकिन उसके ऊपर पंप अलग अलग। तो पंप अलग अलग यानी कि लोड अलग अलग, और लोड अलग अलग से हिसाब से उस छः एच पी मोटर के अंदर अलग अलग गेज आते हैं। जैसे कि अगर छः एच पी की मोटर हो, उसके ऊपर दस स्टेज का पंप जोड़ा हो, तो उसके अंदर आएगा वन टू, ठीक है, वन वन या फिर वन टू। अगर आठ स्टेज का जुड़ेगा तो वन वन आएगा, अगर दस स्टेज का जुड़ेगा उसके ऊपर तो वन टू आएगा, बारह स्टेज का जुड़ेगा तो वन टू वन थ्री, दोनों में से कोई भी आ सकता है। लास्ट में आपको पता चलेगा दोनों में से क्यों आ सकता है, दोनों में से कौन सा भी लगा दोनों भी चलेगा। और चौदह स्टेज का पंप है तो उसके अंदर आएगा वन थ्री या फिर वन फोर, वन फोर कम आएगा, वन थ्री ज़्यादा आएगा, ठीक है। अगर कोई Boarwell की जो मोटर है साढ़े सात एच पी की है और ऊपर चौदह का स्टेज का पंप है या फिर अठारह स्टेज का पंप है या फिर बाईस स्टेज का पंप है, तो ज़्यादा से ज़्यादा ninety nine percent one four का ही गेज आता है। अब वन फाइव बहुत कम आता है, वन थ्री मैंने बता दिया वो भी कम आता है। अगर ऊपर लोड चौदह स्टेज के आगे है तो उसके अंदर कौन सा गेज आता है, वन फोर, साढ़े सात एच पी की मोटर के अंदर। साढ़े सात और आठ बात दोनों एक ही है, ठीक है, दोनों में कोई ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, तो दोनों में सेम गेज आ सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये तो हो गया। अब कौन सी मोटर रह गई? अब ये मोनो ब्लॉक मोटर के बारे में मुझे कुछ भी नहीं पता, इसीलिए उसके बारे में कोई भी मुझे सवाल नहीं करेगा, क्योंकि मेरे को ज़्यादा एक्सपीरियंस नहीं, तो मैं आपको क्या बताऊंगा। अब मैंने आपको बता दिया। अभी चलिए लास्ट फंडामेंटल ट्रिक बताता हूँ। जैसे कि छः एच पी की मोटर है Boarwell की, और उसके ऊपर हमने कहा कि बारह स्टेज भी पर चौदह स्टेज का भी जुड़ता है और बारह स्टेज का भी जुड़ता है, तो हमने कहा कि उसका जो गेज होता है वो भी वन टू या फिर वन थ्री आ सकता है। अब भाई आप देखिए मैं आपको बताता हूँ, जैसे कि आपके पास कोई अगर पाँच एच पी पांडुबी Submersible motor आ गई और उसके अंदर गेज ही नहीं है, तो घबराने की ज़रूरत नहीं है। हमने क्या कहा कि पाँच एच पी मोटर के अंदर वन वन का ही गेज आता है। अगर आप वन जीरो डालेंगे तब भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, अगर आप वन टू का डालेंगे तब भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। अगर हेड मोटर का हेड कम है तो वन टू मत डालिएगा, वन जीरो या फिर वन वन, ये दोनों में से कोई भी आप डाल सकते हो।
क्योंकि दोस्तों ऐसा ज़रूरी नहीं है कि मोटर के अंदर गेज एक्यूरेट होना चाहिए। गेज बढ़ाने से या फिर गेज घटाने घटाने से सिर्फ एक या दो एम्पेयर का फ़र्क पड़ सकता है, ज़मीन आसमान का डिफरेंस नहीं हो सकता। क्योंकि ज़मीन आसमान का डिफरेंस तभी होता है जब गेज के अंदर कोई ज़मीन आसमान का डिफरेंस होता। जैसे कि जीरो एट और one point four M M के बारे में बात करें, जीरो पॉइंट एट एम एम हम जब भी कभी गेज के बारे में बात करते हैं तो एम एम में ही करते हैं। बहुत सारे लोग जो हैं उन्नीस, अठारह, सत्ताईस, बीस ऐसा कुछ भी बोलते हैं, वो मेरे को नहीं पता। जो एम एम की बात मैं बोल रहा हूँ, जीरो पॉइंट एट एम एम यानी कि वन पॉइंट जीरो एम एम यानी कि एक एम एम होता है, तो one zero point eight M M यानी कि एक एम एम से भी नीचे आता है। तो जीरो पॉइंट एट और वन पॉइंट फोर इसके अंदर ज़मीन आसमान का फ़र्क है। आप हाथ के अंदर लेंगे तो आपको आराम से समझ में आ जाएगा कि कौन सा गेज बड़ा है और कौन सा छोटा है। लेकिन आप 1.0 का और 1.1 का अगर गेज हाथ में लेंगे तो आप जल्दी डिफरेंस आपको पता नहीं चलेगा कि कौन सा गेज क्या नंबर है। इसीलिए हम क्या करते हैं कि माइक्रो स्क्रू गेज मीटर का यूज़ करते हैं कि गेज कौन सा है देखने के लिए। अगर हाथों से पता चलता तो हम बता देते कि ये वाला गेज है। तो हमको मीटर की क्यों ज़रूरत पड़ी? क्योंकि हम आंखों से जज नहीं कर सकते कि गेज कितने एम एम का है। इसका मतलब ये है कि सिर्फ वन जीरो और वन वन इसके अंदर सिर्फ उन्नीस बीस का फ़र्क है। अगर गेज चेंज भी हो जाएगा तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। आपके पास मोटर आती है, उसके अंदर वन जीरो निकला है और आपके दिमाग में आता है वन वन डालूँ क्या, वन वन डालने से कुछ नहीं होने वाला है, वो भी गेज चलने वाला है, ये भी चलने वाला है। क्योंकि जो वन जीरो गेज था उसको वन वन का ही समझ लो, क्योंकि दोनों में कोई खास अंतर नहीं है। अगर कोई वीपर Submersible motor के बारे में तो रह ही गया डाटा बताना। वीपर Submersible motor अगर तीन एच पी की आती है तो इसके अंदर जीरो सात का गेज निकलता है, चौंतीस टन आते हैं। अगर पाँच एच पी की आती है तो इसके अंदर दो गेज ज़्यादा से ज़्यादा देखने को मिलते हैं, जीरो एट और जीरो नाइन। आप जितने भी वीपर Submersible motor हैं सभी में चौदह स्टेटर स्टेटर का आएगा या फिर पंद्रह स्टेटर का आएगा या फिर तेरह स्टेटर का आएगा, सभी में जीरो एट या फिर जीरो नाइन लगा सकते हो। दोनों में उन्नीस बीस का अंतर है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। आ, मतलब अगर किसी मोटर में अगर जीरो एट का निकलता है और आपको समझ में आया कि इसके अंदर जीरो नाइन लगेगा तो आप गलत हैं, क्योंकि जीरो एट और जीरो नाइन में कोई खास अंतर नहीं है, इसीलिए दोनों गेज सेम ही पकड़ लीजिएगा। हाँ, लेकिन <coughs> लेकिन पाँच H P V four submersible motor में अगर वन पॉइंट टू का आ गया तो फिर सोचने वाली बात है, क्योंकि ज़मीन आसमान का फ़र्क हो गया ना। जीरो एट का आना चाहिए लेकिन वन पॉइंट टू आ गया, तो यहाँ पर हमें ज़्यादा सोचने की ज़रूरत नहीं है कि पाँच एच पी मोटर के अंदर वो जीरो पॉइंट एट आ गया या फिर जीरो पॉइंट नाइन आ गया या फिर वन पॉइंट जीरो आ गया, ठीक है। तो ये तीनों भी गेज पाँच एच पी मोटर के लिए चलने वाले हैं। लेकिन हमेशा जो लिमिट होता है ना, जीरो एट थोड़ा सा कम होगा, वन जीरो थोड़ा सा ज़्यादा होगा, तो जीरो नाइन उसके लिए सफिशेंट है। बस इतना है, थोड़ा सा आप समझ लीजिएगा उस चीज़ को।
ये तो समझ में आ गया। और वेपर Submersible motor ज़्यादा छः एच पी और साढ़े सात एच पी ज़्यादा चलती ही नहीं है। अगर ज़्यादा आपके पास आ भी गई तो वन पॉइंट जीरो का गेज उसके अंदर आ जाएगा। और कुछ कुछ छः या फिर छः एच पी की मोटर जो होती है वेपर Submersible motor, उसके अंदर वन पॉइंट जीरो का भी गेज देखने को मिलता है। किसी किसी मोटर में वन पॉइंट टू का भी देखने को मिलता है, लेकिन ऐसी मोटर बहुत कम है, इसीलिए ज़्यादा दिमाग दौड़ाना नहीं है। कुछ कुछ मोटर ब्रांडेड होती हैं जो अठारह स्लॉट की वगैरह होती हैं। ये सारी जो मोटर हैं चौबीस स्लॉट वाले के बारे में बता दिया मैं, अठारह स्लॉट के बारे में और गेज अलग आएगा। बहुत कम मोटर आती हैं, उसके बारे में बात नहीं करेंगे क्योंकि उसके बारे में मुझे भी ज़्यादा जानकारी नहीं है। तो ये होता है कि गेज के बारे में आप ज़्यादा मत सोचो, क्योंकि गेज के अंदर आप जैसा सोच रहे हैं कि इसके अंदर वन पॉइंट टू का निकला और आप सोच रहे हैं कि इसके अंदर वन पॉइंट थ्री आना चाहिए, लेकिन अगर आपके दिमाग में यह आ रहा है कि मोटर की गेज प्रॉब्लम की वजह से मोटर बार बार जल रही है, तो आपके दिमाग में कभी भी नहीं आना चाहिए कि वन पॉइंट गेज है तो मैं वन पॉइंट थ्री का यूज़ करूँगा, क्योंकि वन पॉइंट थ्री और वन पॉइंट टू में कोई खास अंतर नहीं है, उन्नीस बीस का फ़र्क है, गेज के अंदर कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर कोई मोटर बार बार जल रही है और आपको लग रहा है कि गेज के अंदर प्रॉब्लम है, तो आपको एक काम करना पड़ेगा <clears throat> कि ऊपर जो ऐसा पैनल बॉक्स होता है इसके अंदर प्रॉब्लम्स का जो सॉल्यूशन है आप ढूंढ लीजिएगा। जैसे कि मोटर स्टार डेल्टा वाली है और आप सिंगल स्टार्टर का यूज़ कर रहे हैं, यानी कि मोटर को डेल्टा में चला रहे हैं डायरेक्ट और मोटर बार बार फूक रही है, तो इसका मतलब ये है कि आपको स्टार डेल्टा का स्टार्टर यूज़ करना चाहिए। उस किसान भाई के पास अगर सारी चीज़ें सब कुछ अच्छा है, पैनल बॉक्स अच्छा है, फेस अच्छे हैं, फेस तार अच्छे हैं, स्टार्टर अच्छा है, पूरी तरह से सबको सारी चीज़ें अच्छे हैं, लेकिन फिर भी मोटर बार बार कहीं ना कहीं बस्ट हो रहा है, कहीं कहीं ना कहीं फूक रहा है, और फिर आपको उस मोटर को लेना है, मोटर को रिवाइंड कर देना है और मालिक को एक ही बात बता देना है, देखो बात ऐसी है कि मैं अपनी तरफ से पूरी पूरी कोशिश करूँगा, जितना पहली बार किया था उससे भी ज़्यादा कोशिश करूँगा और कोशिश करनी भी है, मैं पूरी पूरी कोशिश करूँगा कि मोटर ना जले, लेकिन फिर भी आपका मोटर जल जाएगा। क्यों? क्योंकि उसकी नसीब में तकदीर में लिखा ही वही है। कुछ इंसान ऐसे होते हैं उसकी मोटर आप कितना भी अच्छा रिवाइंड कर दो वो चलती ही नहीं है, वो जल ही जाती है बार बार। मुझे पता नहीं उसके क्या गुण दोष होता है, क्या उसके घर के अंदर क्या होता है, सारी चीज़ें वो उसका प्रॉब्लम है, ठीक है, वो हमको समझ में नहीं आता। हो सकता है कि ऊपर वाले से ही ऊपर से वो ऑर्डर आ रही है कि इस किसान भाई को आगे जाना नहीं देना है, लेकिन क्या करते हैं कि इसके बीच हम पिस जाते हैं। ऐसे भी हमारे साथ भी किस्सा घटता है। आप, आप मतलब ये नहीं है कि आपके साथ आपके हाँ, मतलब आपके साथ ही ऐसा होता है, हमारे साथ भी बहुत बार ऐसा होता है कि एक ही मोटर बार बार जलती है, लेकिन बहुत कम है। सौ दो सौ मोटर में से एक आधी किसान भाई का मोटर ऐसा होता है, और ऐसे मोटर को हमको जो थोड़े थोड़े से पैसे कम लेके रिवाइंड करके देना चाहिए और आखिर उसको बोल देना कि आपके तकदीर का है, जो करना है आप कर लो, या फिर किसी और मैकेनिक से रिपेयर करके लेके आओ, क्योंकि हो सकता है कि उसका हाथ गुण अच्छा है। जैसे कि हमारे पास अगर कोई मोटर आती है जो किसी और मैकेनिक ने रिवाइंड की है और वो ग्राहक हमारे पास आता है, वो बताता है कि हमने वो उस मैकेनिक के पास रिवाइंड की थी लेकिन मोटर बार बार जल रही है। तो हम बोलते हैं कि हमको एक मौका दीजिए, और बहुत कम पैसे लेते हैं हम, उसके सिर्फ तार के ही पैसे लेते हैं और वो मोटर सक्सेस हो जाता है। हम कुछ भी नहीं करते, वही गेज वही सेम थोड़ा सा छानबीन करते हैं, कोई स्टेटर उल्टा जोड़ता है, कोई कुछ करता है, कोई तो मतलब गेज छोड़ के और प्रॉब्लम होते हैं जो उसको सॉल्यूशन नहीं होता है, या फिर किसी किसी मोटर में कोई प्रॉब्लम ही नहीं होता है। लेकिन हम क्या करते हैं कि बस प्यार से उस मोटर को रिवाइंड कर देते हैं, वो प्यार उस मोटर के अंदर डाल देते हैं और मोटर चलने लगती है। और किसान भाई बोलता है देखो इस भाई ने कितना अच्छा मोटर रिवाइंड कर दिया, हमने कुछ नहीं किया, जो सभी मोटर के अंदर करते हैं वही करते हैं। बस हमने हिम्मत इसलिए जुटाई क्योंकि अगर उस मोटर को अगर मैं रिवाइंड करूंगा जली तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं, क्योंकि ऐसी वैसी रोज रोज जल ही रही है। अगर नहीं जलेगी तो वो जो किसान भाई वो अपना हो जाएगा, एक ग्राहक हमको मिल जाएगा। ऐसे छोटे छोटे ग्राहक से हमारी कुछ आमदनी बढ़ जाएगी, हमारा पेट खर्चा चलेगा। इसीलिए ये बात बहुत ज़रूरी है। इस video को आपने यहाँ पर देखा, बोलने को लिए तो बहुत है, लेकिन इस बात को यहीं पर ख़त्म करते हैं क्योंकि video की लेंथ हो चुकी है ज़्यादा। समझ में आया तो फ़ोन कॉल्स मत कीजिएगा, माफ़ी चाहूँगा, आपके कॉल की जो उत्तर है मैं दे नहीं सकता। मिलते हैं किसी नेक्स्ट video में, तब तक take care and good bye.